बारतिय जंता पार्टी रासमन में गतकुष दिनों से चली आ रही मंडल एक मंडल अध्यक्ष दो वाली इस्तिति का दोवर ऐसा लगता है आज विदिवत रूप से समाप्त हो गया जी हाँ आपको पता होगा कि गतकुष दिनों में जहां चार मंडल अध्यक्षों की नियु कि नियुप्टिया हुई और ये नियुप्टिया आगे भी जारी रहेगी जो नहीं मंडल दिश्व बने हैं वो अपना काम आगे करेंगे ये एक सतत प्रकिरिया है मगर साथ ही जिल्ला प्रभारी का एक statement आया कि प्रदेश के नित्रत्व के निर्देश के अनुसार इन नियुक्तियों पर रोक लगा दी गई है इस्तितिया यथावत कर दी गई है किसी को हटाये नहीं गया है मगर अगले किसी आदेश तक इस्तितिया हालात यतावत है कोई नहीं नियुक्ति तब तक मानिये नहीं होगी तो कुल मिलाकर ये पूरा मामला हुआ था उसके बाद बड़ी confusion वाली इस्तिति हो गई थी कि किसकी बात मानी जाए किसकी बात नहीं मानी जाए अखिर इस पूरे पूरे मामले का प्रक्रण का सच क्या है मगर आज प्रदेश के महमंत्री दामोदर अगरवाल वो रासमन में थे और उन्होंने बड़े इस पस्ट रूप से ये कहा है कि अगला कोई आदेश आने तक इस्तितिया यतावत रहेगी और साथ ही यह भी बताया है कि लोकसवा चुनाव होने तक जो पूर्व के मंडल अध्यक्ष हैं वो अपनी भूमी का आगे भी निर्वाहन करते रहेंगे लोकसवा चुनाव के बाद किसी बदलाव की अगर कोई गुंजश निकलती है इस्तितिया परिस्तिया होती है तो उसकी जानकारी दे दी जाएगी मगर तब तक पूर्व के जो मंडल अध्यक्ष हैं वो अपना काम विद्वत रूप से करते रहेंगे तो कुल मिला कर एक जो लंबे समय से कन्फिजन वाले इस्तिति चल रही थी कई बार आलात यह भी देखे गए कि दोनों ही एक ही मंडल के दोनों ही मंडल अध्यक्ष नए वाले और पुराने वाले अपने अलग-अलग मीडिया की खबरों के माध्यम से अपने अलग-अलग कारिक्रम के माध्यम से दिखाने की कोशिश करते रहें कि साब हम अभी काम कर रहे हैं पहले वाले दिखाते रहे हम काम कर रहे हैं दूसरे वाले वाले दिखाते रहे हम भी काम करना शुरू कर चुके है तो ये स्對了ya बड़ी हशयस्पद हो गई थी बड़ी confusion वाली हो गई थी में परिवर्तन किया गया था उसमें से तीन बंडल अद्लक्ष नाथत द्वारा विदान सवा के माननिय प्रदेश अद्लक्ष जी ने एक बार कहा कि चुनाव तक पूर्व को यथावत रखना है किसी प्रकार का कोई विबाद नहीं है कोई कंफ्यूजन नहीं मैं अधिक्रि द्वारा के तीनु मंडलों में पूर्व अध्यक्ष यथावत काम करेंगे